तो मोटर व्लागिंग के लिए यह बहुत ही प्यारी डिवाइस है और इसको आप अपने हलमट के आगे लगा सकते हैं और बहुत ही कंपैक्ट साइज में होता है तो आपको व्लागिंग करने में भी मज़ा आएगा देख सकते हो इसकी लूप कैसी लग रही है कमेंट करके ज चहरा देखने को मिला होगा तो वीडियो ना आने की हमारी जो वज़ा थी वो यह थी कि हमारे यूट्यूब में कुछ प्राब्लम्स आ गई थी जिसकी वज़े से हम वीडियो अपलोड नहीं कर बाहरे थे तो लेकिन अभी वो सारा मैटर जो हो चुका है और अभी आपको और वीडियो देखने को मिलेंगी और उमीद करता हूँ कि आपको व्लाग भी बहुत पसांद आएंगे और जिस तरह से आपने मुझे पीछे स्पोर्ट करते आए हैं वैसे ही स्पोर्ट बना के रखेंगे तो यही आप से उमीद है और हमारा एक ही टार्गिट है कि 2025 के एं आपके लिए और ऐसे ही प्यार मना के रहें तो देख सकते हो आप यहां नीचे यह सारा समान जो है यह बहुत ही कीमती समान है जो कि आपको मोटो व्लागिंग के लिए चाहिए होता है और जिसमें माइक से कुछ अड़ाप्टर है केस है और मॉंट है और सबसे जो इंपॉ गोप्रो मुझे एक साल से जादा हो चुका है लिया हुआ लेकिन अब भी हमने इसको इतना यूज नहीं किया था लेकिन मैं आपको बता दूंग कि यह जो गोप्रो ही रो 9 है मेरे पास यह बहुत ही बेस्ट बहुत ही बेस्ट क्वाल्टिक का प्रोडेक्ट है और जो की मो यह सारी चीज़ें जो है वो मिलकर हमें एक अच्छा सेटप बना कर देंगी जो कि हमें मोटो व्लागिंग करने में बहुत ही असानी होगी और सबसे जो कीमती चीज़ है मोटो व्लागिंग के लिए वह है यह हैलमट जो कि हमने स्टड का लिया हुआ है और अभी मैं आपक जो कि हमारे पास है गोपरो का हीरो 9 जो आप देख सकते हो बहुत ही प्यारी चीज़ है और मैं आपको बता दूँ कि अगर आपका बजट इस टाइम पच्चीस से तीस हजार में है तो आपको सबसे पहले गोपरो लेना चाहिए और मोटो व्लागिंग के लिए यह बहुत ह पाइफ के वीडियो तक डिशूट करके दे सकता है और बहुत ही इसकी वीडियो में और बहुत ही जबर्दस चीज़ है ये और इसको आप अपने हलमट के आगे लगा सकते हैं और बहुत ही कविग तो आपको व्लागिंग करने में मज़ा आएगा तो उसके बाद में गाइस हमेंने लिया है यूलांजी का केस तो गाइस ये केस मेंने इसलिए लिया है क्यूंकि एक तो इससे हमारा जो गोप्रो है ये स्क्योर रहता है और क्यूंकि इस केस के बीच में रहेगा और इसमें माइक अड़ाप्टर भी जो है वो उसकी जगा बनी हुई है तो यह माइक अड़ाप्टर जो है वो इसके बीच में लग जाता है और यह आराम से हलमट के आगे सेट भी हो जाएगा उसके बाद में सबसे जो इंपॉर्टन चीज है मोटो व्लागिंग में के थ्रू पहुंचती है तो यह बिल्कुल छोटा सा है बट बहुत ही महंगा है वह इसका आप रेट देख सकते हो 4800 के क्रीब है तो मुझे तो 200-300 पर यह आफ हुआ है 4500 के क्रीब क्रीब यह मुझे पड़ा है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टन चीज है इसके बीना मोटो व्लागिंग नहीं कर सकते हो उसके बाद में मैंने लिया है गाइस यह ब्लू एर्मर का मौंट यह आप देख सकते हो यह आपके हेलमट के आगे जो है यह लग जाता है बिल्कुल इस तरह से जिसके आगे ही आप गोप्रो जो है व कुछ जैसे एमसिल वगरा लगाते हैं तो लेकिन मैं आपको बता दूँ कि एमसिल जो है वो कामयाब नहीं है गाइस उससे एक तो आपके हेलमट की जो है वो लुक भी खराब कर देता है और अच्छा भी नहीं लगता है तो अभी हम इसको भी अनबॉक्स करेंगे तो बता है और इसी के ऊपर फिर आपको अपना गोप्रो लगाना पड़ेगा तो यह जे मौंट बहुत ही बहुत ही प्यारी चीज़ है जिसकी वज़े से आप जो है गोप्रो अटैज कर सकते हो इसी मौंट की वज़े से उसके बाद हमने लिया है एक तो मेरे पास है बोया का माइक जो की मैंने पहले ही ले लिया था गैस लेकिन इसका मुझे इशू यह लग रहा है कि इसकी जो वायर आप देख सकते हो यह बहुत ही बड़ी वायर है गैस इसको भी हम हेलमट के अंदर तो अड़्जस्ट कर ही लेंगे बट बहुत ही बड़ी थी तो मैंने यूट्यूब म वीडियो में इसको देखा था मानो का माइक है यह गैस और बहुत ही चोटी वायर है इसकी और इसके रिव्यू भी बहुत अच्छे थे जितने भी हमारे मोटो व्लागर हैं भाई हैं वो सारे इसी को यूज़ करते हैं एक तो यह चीपेस्ट है और बेस्ट है यह लगबग मुझे गाइस बड़ा है कोई 300 के करीब और यह बोया का माइक जो है यह आपको मिलेगा कम से कम 1000 पर के करीब लेकिन ऐस कंपेर मुझे यह ज़्यादा अच्छा लगा एक तो इसकी वायर बहुत कम है जो कि आपको ज़्यादा अज्जेस्ट नहीं करनी बढ़ेगी उसके ल लिया है जिसका देख सकते हो आप लुक कुछ इस तरह की लुक है बहुत ही खतरनाग लुक है गाइस मैं अभी आपको लिभाता हूँ तो यह देख सकते हो गाइस यह कुछ इस तरह का है इसका नाम है ड्रिफ्टर तो गाइस यह देख सकते हो आप इसकी लुक बहुत ही ब कुछ इस तरह का है यह और इसमें इसकी संशेड भी साथ में आती है गाइस और यहां पर इसका बटन है जैसे ही अब प्रेस करते हो तो इसकी संशेड देख सकते हो और बहुत ही खतरनाग लगता है यह देखने में अभी तो गैज इस तरह का है यह कुछ हमारा हलमट और आप देख सकते हो तो कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको यह हलमट कैसा लगा और यह है हमारा कुछ इस तरह का मोटो व्लॉग का सेट अप यह सारा जो है इन में से अगर एक भी चीज काम होगी तो गैज आप वीडियो शूट नहीं कर सकते हो क्यूंकि हर एक चीज जो है वह बहुत ही जरूरी है कि अब हम करते हैं इनको आपस में पूरा सेट अप देखते हैं सबसे पहले आपने गोप्रो लेना है इसके बाद यह आगया हमारा यूलांग जी का यह देख सकते हो आप कवर है जो कि कुछ टॉकुमेंट्स वगरा है यह इसकी क्याप लगी हुई है इसमें देख सकते हो आप बिल्कुल जो आपका गोप्र है यह बिल्कुल स्कीर रहता है और ऐसे इस तरह का कुछ यह फिक्स करने का तरिका है अब यहां से यह नहीं जा रहा है इसके लिए आपको सबसे भाफ ले निकालना होता है जैसे हमने निकाल दिया है आप पिर आराम से इसमें फिट हो जाएगा यह कुछ इस तरह का है यह देख सकते हो आप तो गैस यह हो चुका है गिल्कुल गोप्रो फिट हो चुका है इसमें आप देख सकते हो अब जैसे यह चीज अगर हमें नहीं चाहिए तो इसको आप उतार भी सकते हैं कुछ इस तरह से यह देख सकते हो और यह ड़कन भी हम इस इस तरह से तो यह हमारा हो गया एक compact size तो guys अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें अभी हमें चाहिए mic adapter जो आपकी आवाज पहुंचाने का काम करेगा क्यूंकि आपको पता है guys helmet के अंदर से आपको आपकी आवाज जो है वो बहार नहीं आ सकती है तो आप अपने audience तक अगर कोई भी आवाज पहुंचानेंगे तो वो आपको नहीं आएगी तो यह है कुछ किस तरह का हमारा adapter इसको सबसे पहले किस तरह से डाल लेना है यहाँ पर यहाँ से आप देख सकते हो जो इसका charging point है तो यह हमारा adapter भी जो है वो इसी के बीच में fit हो चुका है तो इसी के लिए हमें यह उल्लैंजी का cover जो है वो लेना पड़ता है क्योंकि यह adapter जो है इसमें अराम से लग जाता है तो यह देख सकते हो आप यह हमारा setup जो है वो कुछ इस तरह से त्यार हो चुका है अब मैं आपको बताऊंगा कि हमें helmet में यह किस तरह से लगाना पड़ेगा इसको हम अपने helmet में किस तरह से fit कर सकते हैं तो आप यहाँ पे कुछ देख सकते हो गईस यह आपका जो GoPro है यह यहाँ पे लगेगा तो इसको लगाने के लिए हमें सबसे पहले मेंने लिया है blue armor का यह mount आप देख सकते हो तो guys कुछ भाई मेरे emsil वगरा use करते हैं तो emsil से एक तो आपकी यह पूरी look यहाँ पे खराब हो जाती है तो इसलिए अभी market में यह एक नई चीज़ आई है और बहुत ही छोटी सी है लेकिन बहुत ही useful है यह मुझे लगबग 300 पे की पड़ी है तो इसको हम यहाँ पे कुछ इस तरह से fit कर देंगे यहाँ पे देख सकते हो और इसकी यह 3 mm की tape होती है बहुत ही strong होती है जो गोप्रो को गिर रहे नहीं देती है और इसी के साथ में हमने एक लिया है यह mount यह कुछ इस तरह का है गाईस इसको J mount कहा जाता है देख सकते हो आप क्योंकि यह J shape में होता है तो इसलिए इसको J mount कहा जाता है और इसका काम होता है डायरेक्ट आप गोप्रो को इस mount के साथ नहीं लगा सकते हो तो उसके लिए आपको यह J mount लेना पड़ेगा यह जो J mount है यह इस तरह से fix होता है यहाँ पे और फिर इसको आप lose करके यहाँ पे जो है यह अपना गोप्रो जो है यहाँ पे लगा सकते हो इसको हम fit करते हैं तो यह देख सकते हो आप हमारा यह final touch हो चुका है देख सकते हो आप हमारा जो setup है वो बिल्कुल तियार हो चुका है गोप्रो हमारा fix हो चुका है helmet में आप देख सकते हो इसकी look कैसी लग रही है कमेंट करके जरूर बताएं और इसमें आप देख सकते हो मैंने माइक भी जो है वो फिट कर दिया है और वो माइक जो है यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस बिल्कुछ साइड पर रखा हुआ है हमने क्योंकि अगर यह सामने रखेंगे तो फिर देखेंगे कि इस तरह का यह सेट अप जो है यह काम करेगा और मुझे तो अमीद है कि यह बहुत ही अच्छा काम करेगा तो गाइस नेक्स्ट वीडियो हमारी बहुत ही जल्द आने वाली है और दोस्तों के साथ हम एक टूर जो है वो करने वाले हैं तो तब तक के लिए ऐसे ही प्यार बनाके रखें और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आये हो तो इस चैनल को सस्क्राइब किये बिना मज जाएं और अपने फ्रेंड से भी करवाएं क्यूंकि हमारा टार्गेट है हमारा दोजर पच्छिस तक हमने यह चैनल 50 के सब्सक्राइबर्स जो हैं वो कंप्लीट करने हैं इसमें आप ही मेरी मदद करोगे तो तब तक के लिए ऐसे ही प्यार बनाए रखें